एक साधक होने के नाते साधक को अपने उपकरणों के बारे में ज्ञात होना चाहिए कि मुझे इन उप, मेरे उपकरण कौन-कौन से हैं और इन उपकरणों का उद्देश्य क्या है। क्या मैं इनका सदुपयोग करूँ या, या दुरुपयोग करूँ। जैसे कि किसान है ना, वो किसान अपने खेत में खेती करने के लिए विभिन्न प्रकार के उपकरणों का प्रयोग करता है और उनके माध्यम से वो फिर अपने खेत से एक जो है, जो फसल है उसे उगाता है। ठीक ऐसे ही जीवात्मा कहें या साधक कहें, उसके पास में भी दो प्रकार के उपकरण दिए गए हैं। प्रकृति ने पहले ही उसके उपकरण दे दिए गए हैं, जिसमें पहला जो नाम है वो है बहिकरण, यानी कि आउटर इंस्ट्रूमेंट्स। आउटर इंस्ट्रूमेंट्स में पांच आपके कर्मेंद्रियां हो गई और पांच ज्ञानेंद्रियां हो गई। ये तो सबको मालूम है, लेकिन जो दूसरा जो है <laughs> उसका उपकरण है उसे कहते हैं AntahkaranChatustay, यानी four fold mind. Four fold mind यानी मन एक ही है, लेकिन उनके अलग-अलग कार्यों के अनुसार में मन फिर उन मन को अलग-अलग भागों में बांटा जाता है, जिसमें पहला है Manas यानी कॉन्शियस माइंड। ये हमारा दैनिक जीवन में जो मन कार्य करता है उसे कहते हैं। और दूसरा है Budhhi, इंटेलेक्ट, और तीसरा है ईगो। ये दोनों आपस में जुड़वा हैं, ये साथ-साथ रहते हैं। इनका जो, जो स्थान है वो है सूक्ष्म शरीर, सूक्ष्म देह कह सकते हैं इसको। और तीसरा जो है, जो चौथा है उसे कहते हैं चित्त या अनकॉन्शियस माइंड। अनकॉन्शियस माइंड में संस्कार, जैसे बीज के रूप में कह सकते हैं, संस्कार इसमें अनंत जन्मों से जो बुद्धि, Manas, Budhhi और इंटेलेक्ट, ये, ये Budhhi और Ahankar के माध्यम से जो भी एकत्र हुआ है, संस्कार जो कर्म बने हैं, उनके जो संस्कार हैं वो चित्त की गहराई में विद्यमान रहते हैं। अब ये कार्य कैसे करते हैं, इनका, इनका कार्य क्या है? पांचों इंद्रियों का कार्य है। आँख का, आँख का काम क्या है? देखना, कान का सुनना, जीभ का चखना, नाक का सूंघना, सूंघना और त्वचा का स्पर्श करना, बस इनका इतना ही कार्य है। जब ये, इसे कहते हैं सेंस परसेप्शन या इंद्रिय बोध जो होता है। इंद्रिय बोध को Manas का जो कार्य है कि इस इंद्रिय बोध को या जो सेंस परसेप्शन है इसको ले लेता है। ये इसने लिया और लेने के बाद में जो कॉन्शियस माइंड है या Manas है, इसका काम क्या है? केवल कि ये Budhhi को सौंप देता है। इसका निर्णय लीजिए आप। Budhhi का कार्य क्या है? इवैल्यूएशन है, सिलेक्शन है, एक्सेप्ट करना है या नहीं करना है, रिजेक्ट करना है, एक्सेप्ट और रिजेक्ट, स्वीकार करना है या नहीं करना है, स्वीकार या अस्वीकार। बुद्धि जब अपना निर्णय लेती है तो एक प्रकार से ये, ये इसके ये फाइलों को एडजस्टमेंट करती है अगर कहें तो। अब माना कर बुद्धि उस जो भी उसे जो मनस ने दिया है, उसको सौंपा हुआ है, उस पर अगर वो अपना डिसीजन नहीं ले पा रही है तो एक जो उसका पार्ट है that is deposited in unconscious mind, संस्कार के रूप में चले जाता है। बाद में उसको जब उसके पास कार्य नहीं होता है तो फिर उसमें उसका वो निर्णय लेती है या उसका, उसका मूल्यांकन करती है। और इंटेलेक्ट का जो कार्य है, अहंकार का जो कार्य है कि ये मेरा है, ये नहीं, मेरा नहीं है, और उसी के अकॉर्डिंग यानी अहंकार के अकॉर्डिंग ही बुद्धि अपना कार्य करती है। बुद्धि जब अपना निर्णय ले लेती है, फिर ये क्या करती है, अपना निर्णय लेने के बाद में फिर ये मनस को सौंप देती है कि मनस का जो कार्य है गिव एंड टेक। मनस ने ले लिया और मनस ने तुरंत ही फिर उसको अपने शरीर के अंगों को, जो पांच कर्मेंद्रियां या ज्ञानेंद्रियां हैं, शरीर के माध्यम से उस कार्य को कर देती है। जब ये बुद्धि निर्णय लेती है तब भी संस्कार यहाँ इकट्ठा हो जाता है। बुद्धि जब निर्णय नहीं ले पाती तब भी संस्कार यहाँ इकट्ठा हो जाता है अचेतन मन में, चित्त की गहराई में। बुद्धि और अहंकार दोनों जुड़वा हैं और सूक्ष्म शरीर में हैं। अगर अहंकार शुद्ध होगा तो बुद्धि का निर्णय भी शुद्ध होगा, अगर अहंकार अशुद्ध होगा बुद्धि का निर्णय भी अशुद्ध होगा। बुद्धि का निर्णय शुद्ध होगा तो अचेतन मन में या चित्त की गहराई में शुभ संस्कार जाएंगे। अगर बुद्धि अशुद्ध, अगर अहंकार अशुद्ध है, बुद्धि निर्णय अशुद्ध ही लेगी, तो फिर भी जो अशुद्ध अशुभ संस्कार हैं वो चित्त की गहराई में पहुंच गया है। यानी कि चित्त की गहराई में ये स्टोर स्टोर हाउस है। और ये बार बार फिर इस ईगो और इंटेलेक्ट को बार बार इम्पैक्ट करते रहते हैं। यानी अहंकार भी तभी शुद्ध होगा या, या अशुद्ध होगा जब इस, जैसे इसमें संस्कार विद्यमान होंगे। संस्कार अगर शुभ होंगे तो अहंकार शुद्ध होगा, संस्कार अशुद्ध होंगे तो अहंकार अशुद्ध होगा, अहंकार शुद्ध होगा तो बुद्धि का निर्णय शुद्ध होगा, अहंकार अशुद्ध होगा बुद्धि का निर्णय अशुद्ध होगा। बुद्धि का निर्णय जैसा होगा तो मनस को दिया, मनस का कार्य केवल यही है कि भाई मेरा तो काम केवल देना है और लेना है और मेरी कोई गलती नहीं है, तुरंत शरीर के अंगों को दे दिया, शरीर के अंगों ने कार्य कर लिया।
अब इन चारों का जो कार्य है बिल्कुल ही जुड़ा रहता है, यानी किसी भी कार्य को करने पर, चाहे वो शुभ हो या अशुभ हो, बाहरी कार्य हो या भीतरी कार्य हो, यानी आंतरिक कार्य हो, इन चार, इन किसी भी कार्य में ये चारों तुरंत अपना कार्य करते हैं। जैसे कि हम कहीं निकल रहे हैं और हमको एक कोबरा दिखा, सांप दिखाई दिया, सांप दिखाई दिया तो क्या होगा कि आंख ने देखा, आंख ने सांप को देखा, तुरंत मनस ने ले लिया उसको, वो जो मैसेज है, मैसेज को मनस ने ले लिया, या यानी कि कॉन्शियस माइंड ने उस मैसेज को ले लिया और तुरंत इसने इंटेलेक्ट को सौंप दिया। अब इंटेलेक्ट के पास में पहले का भी एक्सपीरियंस है, फाइलें बहुत से हैं सारी उसके पास में। इंटेलेक्ट एकदम से निर्णय लेगी कि भाई ये सर्प है, क्योंकि इसमें जो इम्पैक्ट पड़ेगा वो ये चित्त के संस्कारों का पड़ेगा। चित्त के संस्कार की पहले भी वो उस प्रकार का देखा हुआ है, सर्प देखा है, उसी प्रकार की प्रक्रिया हुई है। तो बुद्धि क्या करेगी, जैसे ही वो, वो निर्णय लेगी तुरंत ही उसका एक संस्कार फिर चित्त की गहराई में और पहुंच गया है, स्टोरेज हो गया है। अब यहाँ पर कभी ऐसा होता ना कि कभी अगर छोटा बालक है या कोई थोड़ा सा मेंटली रिटार्डेड है तो सांप को देख करके भयभीत भी नहीं होता है, यानी कि उसको आ, क्या करूं क्या नहीं करूं उसे पता नहीं लगता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बुद्धि ने निर्णय नहीं लिया है, बुद्धि समझ नहीं पाई है। तब भी एक संस्कार उसका जो है, एक पार्ट ऑफ this impressions वो उसके अचेतन मन में पहुंच जाता है, बाद में उसको उसका समाधान करने के लिए। अब बुद्धि अगर, अगर ये ईगो अगर शुद्ध है, निर्मल ईगो है, अहंकार है, तो बुद्धि तुरंत क्या लेगी, उसी प्रकार का निर्णय लेगी। लेकिन कहेगी तो सही कि अहंकार, ईगो क्या बोलेगा, ये सांप है, इससे बच के रहो। और बुद्धि उसको निर्णय लेगी, बुद्धि तुरंत फिर ये मनस को ऑर्डर करेगी, मनस को ऑर्डर करेगी तो मनस तुरंत ही इंद्रियों को ऑर्डर कर देगा, शरीर को ऑर्डर कर देगा कि इससे दूर हटो, ये सांप है। तो चारों इस प्रकार से ये तुरंत फुरत, या जिसे कहते हैं कि विद इन नो टाइम ये कार्य करने लग जाते हैं। यदि अगर अहंकार अशुद्ध है, अशुद्ध क्यों है? क्योंकि चित्त में या अनकॉन्शियस में पहले भी हिंसा के संस्कार हैं, तो ईगो अशुद्ध हो जाएगा। ईगो अशुद्ध होगा तो बुद्धि का निर्णय भी अशुद्ध होगा, क्योंकि निर्णय तो बुद्धि को लेना है। बुद्धि तुरंत Manas को ऑर्डर करेगी, इसको मारो, पत्थर मारो या डंडा मारो, तुरंत ही मनस अपने शरीर के अंगों को ऑर्डर करेगा, पत्थर उठाएगा, शरीर के अंग उठाएंगे पत्थर या लाठी उठाएंगे, उसको मार देंगे। यदि अगर चित्त की गहराई में शुभ संस्कार होंगे तो क्या होगा कि ईगो बोलेगा ये सांप तो है, ये विषैला भी है, लेकिन इससे बच के रहना है, तुरंत ही ये बुद्धि को ऑर्डर करेगी, बुद्धि भी शुद्ध बनी रहेगी। बुद्धि तुरंत ही अपना निर्णय इस मनस को देगी और मनस तुरंत ही शरीर के अंगों को ऑर्डर करेगा कि भाई इसको मारो मत, इससे अलग हो जाओ। तो इस तरह से साधक को ये ध्यान रखना है कि वो अपने बुद्धि और अहंकार के माध्यम से, क्योंकि यही मेन है, इनके माध्यम से अपने चित्त की गहराई में वो शुभ संस्कारों को डालते रहे, जिससे कि उसका अहंकार भी शुद्ध हो जाए, बुद्धि भी निर्मल होने लगे और मनस भी उसी के उसी प्रकार से उसका जो है जीवन में अपने कार्य को, सदाचार के कार्य को करने लगे।